हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC channel में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सर दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको ज़रूर याद दिलाना चाहूँगा, अभी अभी दो इंपॉर्टेंट वीडियो भी यहाँ पे आ चुके हैं। अगर इन वीडियोस को भी अगर आपने नहीं देखा तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर इनको चेकआउट कर लेना। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब करना and free stock market classes को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे वापस बात होने वाली है TATA ग्रुप से जुड़े हुए दो दिग्गज स्टॉक्स। यस, TATA के जितने भी स्टॉक्स है सबके सब फॉर्म में ही चलते हुए यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। कुछ ना कुछ हम लोग को न्यूज़ डेली बेसिस के ऊपर इन स्टॉक से जुड़ी हुई देखने को यहाँ पे मिल जाती है। सो एज ए इन्वेस्टर हम लोगों को इस न्यूज़ से रिलेटेड भी यहाँ पे खुद को अपडेट यहाँ पे रखना चाहिए। सो टाटा मोटर की बात करें आज के दिन तो नॉर्मल परफॉर्मेंस ही देखने को मिला, कोई ज़्यादा जंप नहीं, ज़्यादा कोई गिरावट नहीं, नॉर्मल ही न्यूट्रली आप लोग यहाँ पे कह सकते हो, 0.45% की गिरावट। सो टाटा मोटर की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो लगभग अगर आप पिछले 5 दिन की बात करें तो लगभग 1.5% की जंप देखने को मिली थी। एक महीने की बात करें तो लगभग 6.5-7% की जंप देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। 6 महीने की बात करें तो 82% के रिटर्न्स यहाँ पे दे चुका है। सो लगातार TATA ग्रुप से रिलेटेड, टाटा मोटर से रिलेटेड हम लोग को पॉजिटिव खबर देखने को मिली है एंड ऐसी कुछ खबर आज के दिन भी हम लोग को यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल रही है। आप सभी लोगों को पता है किसी भी कंपनी को सबसे खास बात अगर कोई होती है तो वो रहती है कि कोई भी कॉन्ट्रैक्ट मिलना या फिर कोई ऑर्डर मिलना, कोई टेंडर मिलना। इससे क्या हो जाता है, कंपनी को पैसे मिलते हैं। ऑब्वियसली जो उनका बिजनेस है वो जो गुड्स प्रोवाइड करेंगे उसके बदले उन लोगों को वहाँ पे पैसे मिलेंगे एंड उसका अर्थ क्या रहेगा, जो उनका रेवेन्यू रहता था वो बढ़ जाएगा, अल्टीमेटली प्रॉफिट भी कंपनी का बढ़ जाता है। सो जितने ऑर्डर्स मिलते रहते उतना हम लोग कह सकते हैं कि कंपनी का बिजनेस अच्छा तरीके से चलता रहता है एंड आने वाले समय में कंपनी के नंबर्स में भी हम लोग को सुधार देखने को मिल जाता है। सो ऐसी एक न्यूज़ आज के दिन हम लोग को यहाँ पे देखने को मिली है टाटा मोटर्स से रिलेटेड। बट उस न्यूज़ के ऊपर जाने से पहले एक बार फॉर्मेलिटीज़ कर लेते हैं। 30 जून की तारीख की अगर हम लोग बात करें 15% के आसपास डिलीवरीज देखने को मिल रही है। सो दोस्तों, न्यूज़ अभी आप लोगों के सामने यहाँ पे आ चुके हैं। टाटा मोटर ऑन वेनसडे, आज ही के दिन उन्होंने खुद यहाँ पे ये चीज़ को बता दिया है, it has won a tender, जीत भी चुके 15 हाइड्रोजन बेस। अगर हम लोग बात करें यहाँ पे PEM fuel cell से रिलेटेड जो बसेस रहते हैं, कहाँ से ये ऑर्डर जीत चुके हैं, from IOC, Indian Oil Corporation. So अगर हमने हेडिंग भी बता दूँ तो हेडिंग इतना ही है कि IOC ने यहाँ पे मतलब कॉन्ट्रैक्ट देने की बात की थी कि उनको 15 हाइड्रोजन बेस्ड जो बसेस रहते हैं PEM की अगर हम लोग बात करें तो वो चाहिए थे। बहुत सारे कंपनी ने यहाँ पे कोशिश भी की थी बट फाइनली जो टेंडर था वो टाटा मोटर को यहाँ पे मिल चुका है, जीत चुके हैं एंड ये अनाउंसमेंट खुद टाटा मोटर ने आज के दिन अनाउंसमेंट इसका कर दिया है। सो बहुत ही बढ़िया ये न्यूज़ हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल चुकी है।
सो दोस्तों इससे रिलेटेड ये जो वीडियो था ना, मैंने इसके पहले भी बनाया था। यस, इससे रिलेटेड वीडियो कब हुआ था आप देख सकते हैं। ये जो बातें थी ना कि IOL मतलब इंडियन ऑयल को यहाँ पे जो बसेस चाहिए थे, ऑब्वियसली बिड्स के लिए उन्होंने अलग अलग कंपनीज को यहाँ पे बुलाया जाता है जो कि बसेस के साथ डील करती है। एंड यहाँ पे अगर हम लोग बात करें दिसंबर में ये सारी चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली थी, तो ये दिसंबर से सारी चीज़ें चल रही थी। एंड अभी जाके मतलब हम लोग कह सकते हैं लगभग 6 महीना यहाँ पे लग चुका है, उसके बाद हम लोग को यहाँ पे विनर आते हुए देखने को मिल रहा है। एंड वो भी है टाटा मोटर, जो कि आप देख सकते हैं प्रोसेस का सारा चीज़ हम लोग को अभी बाहर आते हुए देखने को मिल रहा है। सो टोटल कितने बसेस, ऑल 15 बसेस यहाँ पे डिलीवर होने वाली है। कॉन्ट्रैक्ट मिल चुका है, टाइम लाइन आप देख सकते हैं विद इन 144 वीक्स का टाइम यहाँ पे दिया जा चुका है। एंड इसी के तहत जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो रहता है MOU, वो भी यहाँ पे साइन होने वाला है। सो ये सारी चीज़ें हम कह सकते हैं डेफिनेटली एक पॉजिटिव साइन ज़रूर देती है। एंड उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें टाटा मोटर ऑल्सो कोलैबोरेशन यहाँ पे रहने वाले with them to undertake the R&D projects and collectively study the further the potential of a fuel cell technology. अगर हम लोग बात करें कमर्शियल व्हीकल के लिए यूज़ रहते तो IOCL के साथ सिर्फ इनकी बसेस के साथ डील नहीं हुई है, प्लस हम लोगों को आगे जाके R&D भी यहाँ पे होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाले, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड बात यहाँ पे चल रही है। सो बहुत ही अच्छी खासी पॉजिटिव न्यूज़ हम लोग को देखने को मिल रही है। ऐसी न्यूज़ कल भी आ सकती है, परसों भी आ सकती है। तो इसीलिए कहना चाहूँगा इंट्राडे की करने करके कोई ज़रूरत यहाँ पे नहीं है। ऐसी चीज़ें ड्यूरिंग the market भी आ जाती थी, इसका जो अनाउंसमेंट रहता है बहुत बार हम लोग को लेट भी देखने को मिल जाता है। सो अगेन कह रहा हूँ कोई इंट्राडे नहीं, यहाँ पे सिर्फ आप लोगों को ये अपडेट रहना चाहिए। मैं कभी ट्रेडिंग ज़्यादा आप लोगों को प्रमोट करता नहीं हूँ, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट की ओर ही फोकस बहुत ही बढ़िया तरीके से रखने का, तो उसका फ़ायदा लॉन्ग टर्म में अच्छा खासा हो सकता है। सो इतना तो मैं कह सकता हूँ कि टाटा मोटर के लिए बहुत ही शानदार न्यूज़ हम लोग को देखने को मिल रही है। ऑलरेडी टाटा मोटर बहुत ही ज़्यादा फॉर्म में भी चल रही है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ, हाल ही में रिसेंटली मैंने वीडियोस बनाए थे, उसमें से एक पॉपुलर वीडियो था कि टाटा मोटर 2025 तक अपनी 10 इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को यहाँ पे डोमेस्टिक मार्केट में उतारने वाली, जिसमें से ऑलरेडी 2 यहाँ पे आ चुकी है। एंड शायद से जुलाई मंथ में ही, यस इसी मंथ में, मतलब कल से स्टार्ट होने वाला है, और एक टाटा मोटर की गाड़ी यहाँ पे आने वाली है। सो वो जब न्यूज़ आएगी तो शायद से हम लोग को टाटा मोटर का शेयर तब पॉजिटिवली भागते हुए देखने को भी मिल सकता है। Then अगर हम लोग बात करें कल के दिन भी टाटा मोटर से रिलेटेड हम लोगों ने एक और पॉजिटिव न्यूज़ देखी थी। न्यूज़ देखा जाए तो डायरेक्टली टाटा मोटर से रिलेटेड नहीं थी, बट ये बताया गया कि यूरोपियन मार्केट में इलेक्ट्रिक व्हीकल की डिमांड बहुत बढ़ चुकी है, 9% के आसपास जा चुकी है। एंड इलेक्ट्रिक व्हीकल की अगर हम लोग बात करें यूरोपियन मार्केट में तो टाटा मोटर्स का जैगुआर एंड लैंड रोवर की जो यूनिट है वो हम लोगों को ज़बरदस्त, मतलब जो सब्सिडी है वो बहुत ही अच्छा खासा परफॉर्मेंस देते हुए यहाँ पे देखने को मिलती है। तो इसीलिए टाटा मोटर, मदरसन सुमी जैसे कंपनीज को उस न्यूज़ का भी फ़ायदा फ्यूचर में यहाँ पे हो सकता है। सो इसी तरीके से हम लोग कह सकते हैं कि ऐसे बहुत सारी खबरें आते रहते हैं जिसका फ़ायदा थोड़ा थोड़ा यहाँ पे कंपनीज को यहाँ पे मिलता रहता है। एंड इसके पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ, जो भी लोग टाटा मोटर में निवेश कर रहे हैं आपको लंबा ही खेलना पड़ेगा, एटलीस्ट 2 से 2.5 साल यहाँ पे देने पड़ेंगे, क्योंकि कंपनी के ओर बहुत ज़्यादा कर्जा है जो कि उन्होंने कहा है कि हम लोग उसको हटाने वाले, बट आप हमें टाइम दीजिए। सो अगर आपका विश्वास है कंपनी के मैनेजमेंट के और तभी जाके निवेश करना है, निवेश भी करोगे। सो उन्होंने कहा है कि 2 से 2.5 साल टाइम दीजिए, तो उतना तो टाइम आप लोगों को देना वहाँ पे पड़ता है।
डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं TATA मोटर के मैनेजमेंट ने इसके पहले भी ऐसे बहुत सारे वादे किए थे एंड उन्होंने वो फुलफिल भी किए थे टाइम लाइन को ही पकड़ के। तो हम कह सकते हैं कि इसका मतलब जो इम्पैक्ट रहेगा वो फ्यूचर में हम लोग को स्टॉक में और भी पॉजिटिविटी के साथ देखने को भी मिल सकता है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे, एक और स्टॉक है TATA ग्रुप से ही जुड़ा हुआ TATA POWER. ये यूजुअली बहुत सारे लोगों का फेमस बन चुका है क्योंकि सस्ता हम लोग को देखने को मिलता है। हालांकि मैं अभी भी कह रहा हूँ कि TATA POWER ये मेरी आखिरी चॉइस रहती है TATA ग्रुप में जितने भी स्टॉक्स है उसके हिसाब से, क्योंकि कंपनी के नंबर्स मैंने देखे Q4 के, जो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ अभी तक उस लेवल के देखने को नहीं मिल रहे। हाँ, अच्छे ठीक ठाक ही है हम लोग कह सकते हैं, बट TATA POWER में सबसे ज़्यादा तेज़ी इसीलिए आती है क्योंकि फ्यूचर की बातें अगर हम लोग करें, कॉन्ट्रैक्ट्स जो मिलते रहते हैं उसी से रिलेटेड हम लोग को अच्छी तेज़ी यहाँ पे देखने को मिलती है। अभी भी मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कंपनी के Q1 के नंबर्स तो अच्छे यहाँ पे आने चाहिए, तब हम लोग जाके अच्छा खासा और भी इन्वेस्टमेंट यहाँ पे करके आगे बढ़ सकते हैं। फिलहाल बात करेंगे TATA POWER की। देखा जाए तो फुल पावर सेक्टर से ही जुड़ी हुई न्यूज़ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली है कि सरकार के ओर से यहाँ पे मदद मिलने वाली, कुल मिला के 3.3 लाख करोड़ रिफॉर्म बेस्ड यहाँ पे चीज़ें हम लोग को मदद मिलती हुई यहाँ पे देखने को ऑलरेडी यहाँ पे मिल चुकी है। मतलब सरकार ने मंजूरी भी यहाँ पे दे दी है। एंड उसके चलते अगर हम लोग बात करें लगभग 97,000, चलो 98,000 करोड़ की बात करें तो पावर डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड जो भी कंपनीज काम करती है उनको यहाँ पे इसका फ़ायदा यहाँ पे होने वाला है। सो पूरी न्यूज़ की अगर हम लोग बात करें तो ये न्यूज़ पूरे पावर सेक्टर के लिए है। सो जितने भी पावर से जुड़े हुए स्टॉक्स है उनको इसका फ़ायदा फ्यूचर में डायरेक्टली या इनडायरेक्टली यहाँ पे होने वाला है। जो भी ये बिजनेस यहाँ पे आगे बढ़ाने वाले उससे साथ जो भी खर्चा यहाँ पे होने वाला है, सो कुछ हद तक यहाँ पे सरकार के ओर से भी उनको यहाँ पे रिलीफ मिलने वाली है। सो इसका फ़ायदा भी पावर सेक्टर वाले जो भी स्टॉक्स है वो ज़रूर यहाँ पे उठाने वाले हैं। सो उसकी अगर हम लोग बात करें पावर सेक्टर में तो फिलहाल TATA POWER ज़बरदस्त फोकस में रहता है। एंड इसकी दो सबसे बड़ी वजह है, एक तो TATA ग्रुप से जुड़ा हुआ है, राइट, एंड सेकंड अगर हम लोग खास बात करें इलेक्ट्रिक व्हीकल, यस TATA खुद अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल को डेवलप करना चाहते हैं तो अपने ही TATA POWER की मदद यहाँ पे वो ज़रूर लेंगे। तो इसलिए TATA POWER भी हम कह सकते हैं इसके चलते जो कि 2008 से हम लोग को वेल्थ डिस्ट्रॉय करते हुए देखने को मिल रहा है, वो अभी थोड़ा सा अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं 2008 से लगातार गिरावट में था, तो इस वक्त की उसकी कमबैक हम लोग को ठीक ठाक यहाँ पे देखने को मिल रही है। बट मैं अगेन एंड अगेन कह रहा हूँ दोस्तों कि अगर आप TATA के शेयर्स में इंटरेस्टेड हो तो मुझे ऐसा लगता है कि इससे भी भयंकर, मतलब बहुत ही बढ़िया बढ़िया स्टॉक आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएंगे, वहाँ पे फर्स्ट फोकस रख लेना। आखिर में अगर आप चाहो तो TATA POWER की ओर फोकस यहाँ पे रख सकते हैं। मैं इससे पहले भी हमेशा जब भी TATA POWER की बात करता हूँ ये पॉइंट मैं ज़रूर रखता हूँ। ये जो सारी चीज़ें मैं बोल रहा हूँ, ऑब्वियसली अगर कंपनी Q1 के नंबर अगर अच्छा दिखाना शुरू करेगी, Q2 Q3 इसके बाद कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस अगर बेहतर हो जाता है तो ज़रूर हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि इसके बाद हम लोग TATA POWER में धीमे धीमे करके आगे भी बढ़ सकते हैं। बट अभी भी TATA POWER में मैंने इतना ज़्यादा पैसा नहीं लगाया जितना मैं बाकी के TCS, Tata motor की बात करें, TATA लेक्सिस की बात करें, राइट, केमिकल्स की बात करें, ये जो बड़े बड़े स्टॉक्स है ये बहुत ही शानदार, TATA कंज्यूमर की बात करें, राइट, उसमें मेरा थोड़ा सा ज़्यादा फोकस रहता है क्योंकि बहुत ही फंडामेंटली वो स्ट्रांग है। TATA POWER की बात करें, आज भी मैं उम्मीद करता हूं कि आगे जाके अच्छा परफॉर्मेंस और भी अपना निखार लेगा, तो हम लोग जाके वहाँ पे निवेश की बात और भी बढ़ाने की कर सकते हैं।
30 जून की बात करें तो 19 से 20% की डिलीवरीज देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो दोस्तों TATA POWER हो या फिर टाटा मोटर, इनसे रिलेटेड ये जो एक इंपॉर्टेंट BREAKING NEWS थी वो मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिया। अगेन कह रहा हूँ दोस्तों, कोई ट्रेडिंग करने के हिसाब से ये सारी चीज़ें मैं नहीं बताता हूँ, ये आपको अपडेट रहना चाहिए। बहुत सारी खबरें आती रहती है देखा जाए तो। सो जितना हो सके मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से कोशिश करता हूँ कि आप लोगों को मैक्सिमम इन चीज़ों का पता यहाँ पे होना चाहिए। सो आई आशा करता हूँ अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।